हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज है फोर्टीन दिसंबर। गारंटेड कंटेंट की आपको मैं डिलीवरी कर रही हूँ। अगर आप रोज़ाना देखेंगे और रेगुलर वॉच करेंगे, कंप्लीट वॉच करेंगे, तभी आप मेरे कंटेंट का हर एंट्रेंस एग्ज़ाम में गारंटेड बेनिफिट ले सकते हैं। अगर आप मिस करेंगे तो आपका लॉस होगा, याद रखना। तो इसीलिए जो भी लिसनर्स जुड़ते हैं वो ये सोच कर जुड़े कि वो उन्हें अपने अपडेट के लिए, अपने फ्यूचर के लिए अपना कोई एंट्रेंस देंगे या एग्ज़ाम देंगे या रोज़ाना अपडेट रहना चाहते हैं, तो वो डेली बेसिस पर ही सुने और कंप्लीट सुने, तभी आपको इस प्लेटफॉर्म का ज्वाइन करने का हंड्रेड परसेंट बेनिफिट होगा। अदरवाइज़ आप गारंटेड कंटेंट को मिस कर रहे हैं। ठीक है, तो ये जो आपको वक्त मिला है और जो आपको क्वालिटी मिल रही है, इसका इसका बिल्कुल भी मिसयूज़ ना करें और अपने टाइम का भी यूटिलाइजेशन प्रॉपर करें। QCL को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको तमाम अपडेट डेली बेसिस पे मिले और जो अभी तक कंटेंट बना है वो मिलता रहे और अपडेट्स मिलते रहे डेली बेसिस पे। इसके लिए बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। मेरे जो भी आपके लिए एफर्ट्स हैं उनके लिए मुझे मोटिवेट ज़रूर करते रहें, ताकि ये आपका आपके लिए जो कुछ हो रहा है वो हमेशा चलता रहे। उसके लिए आप मुझे लाइक कमेंट ज़रूर करते रहें। पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन इज, हाल ही में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया गया है? राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे, तो ये मनाया गया है फोर्टीन्थ दिसंबर को। अब ये मनाया क्यों जाता है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस? ये इसलिए मनाया जाता है ताकि ऊर्जा का कम से कम उपयोग करके हम अपनी ऊर्जा को संरक्षित भी रख सकें और अपनी ज़रूरतें भी पूरी कर सकें और साथ ही इसके महत्व को समझ सकें और इसके महत्व के लिए दूसरों को जागरूक भी कर सकें, अवेयर कर सकें। तो इसीलिए राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया गया है और हर बार मनाया जाता है चौदह दिसंबर को। लेकिन दोस्तों, मैंने अभी तक दिसंबर के जितने भी इम्पोर्टेंट डेज बताए हैं, एक एक को आप रिवाइज़ कर लीजिए, जिससे कि आपका बिल्कुल सीक्वेंस बना रहे और हो सके तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, जिससे कि आपको आदत पड़े लिखने की और इस तरह जो चीज़ आप ट्राई करके लिखेंगे तो आपके दिमाग में भी रहेगी। ये मेरी गारंटी और ये मेरा वादा भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है, हाल ही में किसने विंसेंट, हाल ही में विंसेंट का निधन हो गया, ये कौन थे? विंसेंट, विंसेंट, विंसेंट का निधन हो गया, ये कौन थे? तो ये एक लेखक थे। इन्होंने तीन ग्रैमी अवार्ड और नौ लैटिन ग्रैमी अवार्ड जीते और अभी इनका निधन हो गया। ये एक लेखक थे, राइटर थे विंसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एडीबी ने भारत की GDP growth rate financial year 2022 में कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो 9.4 परसेंट। कितना? 9.4 परसेंट। मैंने आपको कई चीज़ों की रेटिंग बताई है। 9.4 परसेंट किसने बताया? 9.5 परसेंट, नाइन पॉइंट वन परसेंट, ठीक है, और 8.4 परसेंट किसने बताया है? सबकी रेटिंग रिवाइज कर लीजिए, एक क्वेश्चन इससे आता ही आता है। अब एडीबी ने भारत की घरे सकल घरेलू उत्पाद दर या वृद्धि दर 2022 के वित्तीय वर्ष में रहने का अनुमान व्यक्त किया 9.4 परसेंट। तो सबको रिवाइज कर डालिएगा, मस्त सुगु इसके हेड है। और याद रखिएगा मनीला फिलीपींस में हेडक्वार्टर है और 1966 में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एडीबी यानी Asian development bank. Next question है हाल ही में अभी, हाल ही में अभी ई पंजी, वो सॉरी, हाँ, ई व्हीकल पंजीकरण या रज, यानी रजिस्ट्रेशन, ई व्हीकल रजिस्ट्रेशन के मामले में पूरे भारत में शीर्ष यानी टॉप पर कौन सा राज्य है? तो उत्तर प्रदेश। भारत में, पूरे भारत में जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक व्हीकल है यानी जो ये चलते हैं बैटरी के रिक्शे से लेके बैटरी की गाड़ियाँ, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक हैं, जितने भी इलेक्ट्रिकल हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल हैं, तो ये जो है पूरे इंडिया में आठ लाख सत्तर हज़ार एक सौ इकतालीस कितने रजिस्टर्ड है? आठ लाख सत्तर हज़ार एक सौ इकतालीस यानी eight lakhs seventy thousand one hundred forty one e vehicles पूरे इंडिया में रजिस्टर्ड हैं, जिस जिसमें अकेले ही यूपी में दो लाख ई व्हीकल जो है रजिस्टर्ड है। दो यू दो लाख कहाँ के? यूपी के अकेले। दूसरे नंबर पे क्या है? यूपी के बाद दूसरे नंबर पे कौन सा है, कौन सा है? दूसरे नंबर पे बताना है आपको, और तीसरे पे कर्नाटका है। मुझे बताना है दूसरे पे कौन सा है, ठीक है। तो पहले नंबर, दूसरे पे कौन सा है मैं बता दे रही हूँ, लेकिन बताना था, खैर दिल्ली है। पहले पे यूपी, दूसरे पे दिल्ली, दूसरे नंबर पर, और तीसरे पे कर्नाटक। यूपी की बात है, काला नमक चावल, काला नमक चावल महोत्सव यही मनाया जाता है यूपी में। मंडवाडी का नाम बनारस रेलवे स्टेशन यूपी में ही इसी का किया गया है। नवीन रोजगार छतरी योजना, बाल श्रमिक विद्या योजना और ई पंचायती राज पुरस्कार 2021 यूपी को मिला। और ये दोनों योजना, अभी उद्यम योजना, ये तमाम कहाँ चल रही है? यूपी में ही चल रही है। फायर सेफ्टी सेंटर डीआरडीओ ने कहाँ खोला है, खोलने की घोषणा की है? तो ये बन रहा है पिलखुवा में। और देवबंद में भारत का पहला एटीएस सेंटर बन रहा है। सहारनपुर यूनिवर्सिटी का नाम माँ शाकंभरी देवी यूनिवर्सिटी कर दिया गया है। और जो ये क्या कहते हैं, ठीक है, और मिशन शक्ति महिलाओं के लिए इसके चरण थ्री चल रहा है, फोर फोर चल रहा है अब महिलाओं के लिए। वोकल फॉर लोकल को बढ़ावा देने के लिए क्या क्या शुरू किया गया है यहाँ? वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। और मध्य प्रदेश में क्या चलता है? एक ज़िला एक शिल्प अभियान। ठीक है, याद रखना। और कल भी आपको बताया था, कल परसों केन बेतवा, और उसके अलावा मैंने बलरामपुर नहर परियोजना वाला क्वेश्चन भी बताया, ये सब यूपी के हैं, याद रखिएगा। Yogi Adityanath chief minister, Anandiben Patel Anandiben Patel governor हैं। लखनऊ कैपिटल गोमती नदी के तट पर है। सॉरी, क्या करूं, बड़ी नींद आ रही है मुझे भी। और Dudhwa national park, Amar Dudhwa national park, Amangarh, Nawabganj, ये सब, और चंद्रप्रभा नेशनल पार्क, ये सब यहीं है। कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और पीलीभीत पीलीभीत टाइगर रिजर्व यही है यूपी में। और राजकीय पुष्प पलाश वृक्ष अशोका बारासिंगा राजकीय पशु है और सारस राजकीय पक्षी है। तो आप ये याद रखिएगा। क्वेश्चन है, हाल ही में एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, क्वेश्चन दूसरा है, एडीबी से ही है। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने अभी असम स्किल यूनिवर्सिटी की स्थापना के लिए कितने मिलियन डॉलर, कितने मिलियन यूएस डॉलर के ऋण को मंजूरी दी, यानी लोन को एग्री किया है? तो 112 million US dollar, 112 million US dollar के लोन को मंजूरी दी है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। किसके लिए? असम स्किल यूनिवर्सिटी के लिए। एक असम में बन रही है असम स्किल यूनिवर्सिटी। तीसरे नंबर का, पहला एमपी, दूसरा अंडमान निकोबार, तीसरा असम। मैक्सिमम फॉरेस्ट या फॉरेस्ट, हाँ, मैक्सिमम फॉरेस्ट एरिया कवर, यानी तीसरे नंबर का सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क रखने वाला ये राज्य है। एमपी में टेन है, अंडमान निकोबार में नाइन है, इसमें सेवन है। असम, असम के कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? पहले तो आप सुन लीजिए, काजीरंगा, डिब्रू साइखोवा, नामेरी, औरंग, मानस। मानस हाथियों के लिए फेमस है, काजीरंगा एक सिंग वाले गेंडे के लिए फेमस है, चार हो गए। और इसके अलावा रायमोना, दहिंग पटकाई, दोबारा सुन लीजिए एक बार, नामेरी, औरंग, डिब्रू साइखोवा तीन हो गए, काजीरंगा और मानस पांच हो गए, छठा रायमोना और सातवां देहिंग पटकई। ये तमाम सात नेशनल पार्क है जिसमें मानस हाथियों के लिए फेमस है, काजीरंगा एक सिंग वाले गेंडे के लिए फेमस है, एक सिंग वाला गेंडा असम और पश्चिम बंगाल में मिलता है। अगर दो राज्य पूछे, मतलब किस राज्य में मिलता है ये पूछा जाए तो। और ये भारत का पहला ऐसा नेशनल पार्क है काजीरंगा जो सैटेलाइट फ़ोन से कनेक्ट है, तो आपको ये भी याद रखना है। और भारत का एकमात्र सुनहरी बाघ, गोल्डन बाघ कहाँ देखने को मिलता है या कहाँ पाया जाता है? तो काजीरंगा में।
कौन सा भुराल, झुमरू, कौन सा भुराल, झुमरू और बागुरुम्बा और बिहू, ये फ़ेमस डांसेस हैं किसके? असम के। धनवंतरी योजना, भ्रमण सारथी योजना, प्रज्ञान भारती योजना, भाषा गौरव योजना और पर्यटन संजीवनी योजना और अरुणोदय योजना, ये तमाम कहाँ चल रही हैं? असम में। पहला जेनेटिक मॉडिफाइड रबर का पौधा कहाँ लगाया गया? असम में। किसने लगाया? Rubber research rubber research institute of India, R R I I, rubber research institute of India, कहाँ है इसका हेडक्वार्टर? केरल में है। ठीक है। हिमंता विश्व शर्मा ये चीफ मिनिस्टर हैं और जगदीश मुखी गवर्नर है असम के, और नागालैंड को भी संभाल रहे हैं। और कैपिटल क्या है? दिसपुर। क्या है कैपिटल? दिसपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी, हाल ही में भी स्वदेश, स्वदेशीकरण को बढ़ावा देने के लिए किस आईआईटी ने अभी इंडियन एयरफोर्स के साथ समझौता किया है? तो अब विवेक राम चौधरी साहब ये इसके हेड हैं, वी आर चौधरी किसके? आईएएफ, इंडियन एयरफोर्स के। और इसके साथ अभी समझौता किया है आईआईटी दिल्ली ने। किसके साथ? इंडियन एयरफोर्स के साथ आईआईटी दिल्ली ने। किसको? स्वदे, स्वदेशीकरण के, स्वदेशीकरण के प्रयासों को बढ़ावा देने के लिए, स्वदेशीकरण को बढ़ावा देने के लिए। अभी जो ओमिक्रॉन की बात चल रही है, जो नया एक वेरिएंट पाया जा रहा है, वो मतलब कोरोना का, इसी के R T P C R, real time polymerised chain reaction, R T P C R का टेस्ट होता है। तो इसी की जांच के लिए एक आईआईटी दिल्ली ने एक उपकरण बनाया है, एक इंस्ट्रूमेंट बनाया है। और आईआईटी कानपुर ने अभी सॉइल टेस्टिंग और सॉइल क्वालिटी, यानी इसके टेस्ट करने के लिए और इसकी क्वालिटी को बेहतर बनाने और इसकी जांच के लिए, इम्प्रूव करने के लिए क्वालिटी, इसके लिए भी एक इंस्ट्रूमेंट बनाया आईआईटी कानपुर ने। तो ये आप याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी, हाल ही में अभी पासपोर्ट टू अर्निंग, ये किसने एक दुनिया भर के छात्रों के लिए एक प्लेटफॉर्म डेवलप किया है या विकसित किया है? तो अभी यूनिसेफ ने पासपोर्ट टू अर्निंग तमाम स्टूडेंट्स के लिए डेवलप किया है, दुनिया भर में शिक्षा और शिक्षा वित्त को बढ़ावा देने के लिए, है ना, शिक्षण, शिक्षा, शिक्षा वित्त को बढ़ावा देने के लिए, यानी एजुकेशन के स्टेटस और एजुकेशन की इम्पोर्टेंस अवेयरनेस डेवलप करने के लिए स्टूडेंट्स के लिए एक डेवलप किया गया है एक प्लेटफॉर्म जो यूनिसेफ ने किया है। ख़ास तौर पर यूनिसेफ तो बच्चों के लिए काम करता है। इसकी फुल फॉर्म क्या है यूनिसेफ की? United Nation Children's Fund. UNESCO नहीं कह रही हूँ, यूनिसेफ कह रही हूँ, यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड। इसी ने एक स्टूडेंट्स के लिए अभी पासपो पासकोड टू अर्निंग, क्या पासकोड, पासपोर्ट नहीं है ये, passcode to earning, passcode to earning नाम का प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। किसने?
किसने किया है? यूनिसेफ ने। पहले हेनरिएटा एच फॉरे होते थे इसके हेड, लेकिन अब कौन है? कैथरीन रसेल। आपको बताया था ना दो तीन दिन पहले, कैथरीन रसेल। 9 दिसंबर 1946 को इसकी स्थापना हुई थी और हेडक्वार्टर इसका कहाँ है? न्यूयॉर्क में। तो आपको ये बातें याद रखनी है। क्वेश्चन है हाल ही में children's film society of India के नए एमडी एंड सीईओ मतलब CEO children's film society of India के नए CEO CEO chief executive officer कौन बने हैं? रविंद्र भाकर। ये 1999 के रेलवे स्टोर सर्विस बैच के ऑफिसर हैं रविंद्र भाकर रविंद्र भाकर। और ये अभी क्या बने हैं? ये बने हैं सीईओ किसके? तो children's film society of India के, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी DRDO defence research development organisation ने कौन सी सुपरसोनिक मिसाइल अभी टारपिडो, क्या टारपिडो का सक्सेसफुली ट्रायल किया है? तो एक मिनट, मैंने क्वेश्चन गलत कर दिया। हाल ही में डीआरडीओ ने कौन सी सुपरसोनिक, डीआरडीओ ने कहाँ से सुपरसोनिक मिसाइल टारपिडो का सक्सेसफुली ट्रायल किया है, यानी सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो टारपिडो का, टारपिडो तो हो ही गई, टारपिडो मिसाइल सुपरसोनिक मिसाइल है, ये भी पता चल गया। कहाँ से किया है? तो ओडिशा के बालासोर से। ओडिशा में एक जगह है बालासोर, इसी से सफलतापूर्वक परीक्षण किया है डीआरडीओ ने। किसका? सुपरसोनिक मिसाइल टॉर्पीडो का, याद रखना है बालासोर से। अब उड़ीसा की बात है, समहति प्रोग्राम, छऊ महोत्सव महोत्सव कौन सा? छऊ, बोयता वंदना महोत्सव, चैत्र जात्रा महोत्सव, राज पर्व या रजा पर्व, चैत्र जात्रा महोत्सव, ये सब उड़ीसा के हैं। कलिंग पुराना नाम है उड़ीसा का। उत्कल दिवस या उत्कल दिव, उत्कल दिवासा या उड़ीसा दिवस के नाम से मनाया जाता है एक अप्रैल को। जीरो मिशन ऐप यहीं पे लॉन्च हुई और एक हुई सेचा समाधान और परिश्रम और सुमंगल, दो पोर्टल इंपॉर्टेंट यहाँ शुरू हुए। न्यूलिया शाही और वेंकट रायपुर, यूनेस्को ने इन विलेजेस को क्या डिक्लेयर किया है? सुनामी रेड्डी, याद रखना। लिंगराज, कोणार्क और जगन्नाथ, लिंगराज, कोणार्क और कोणार्क कह भी सकते हैं और कोणार्क भी, और जगन्नाथ, ये तीन टेंपल टेम्पल्स यहाँ के फेमस हैं। क्या है? तीन मंदिर यहाँ के फेमस हैं। और गोल्डन बीच और रुशिकुल्या बीच यहीं पर है। और यहाँ पर अभी आपको बता दूँ, उड़ीसा में राउरकेला में भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बन रहा है। और भुवनेश्वर उड़ीसा की कैपिटल और यहाँ IOCL के सहयोग से बिंदु सागर स्वच्छ पहल भी चल रही है। तो याद रखना अर्बन गवर्नेंस इंडेक्स में नंबर वन पर है उड़ीसा। याद रखना सांस अभियान यही चल रहा है। Social awareness and action to neutralise pneumonia successfully, ये भी याद रखना। मधु बाबू पेंशन वितरण योजना में अब ट्रांसजेंडर्स को ऐड किया गया है। गरिमा योजना और ड्रिंक फ्रॉम डेप योजना और बलराम भूमिहीन किसानों के लिए योजना ये चल रही है उड़ीसा में। ठीक है जी, याद रखनी है आपको ये बात। पूरी भारत में एकमात्र ऐसा शहर है, मतलब एक एकमात्र ऐसा शहर बना है जो उड़ीसा के अंदर है, पूरी, जहाँ चौबीसों घंटे शुद्ध पेयजल उपलब्ध है। और यहाँ पर आपदा प्रबंधन डिजास्टर मैनेजमेंट को आवश्यक विषय करार दिया गया है। नवीन पटनायक चीफ मिनिस्टर है और गणेशी लाल गवर्नर हैं। याद रखना, एक चीज़ और बताना चाह रही थी मैं आपको कि असम में, ये तो उड़ीसा की बात हो गई, असम में नॉर्थ ईस्ट का काव हॉस्पिटल भी स्थापित किया गया है। दूसरी चीज़ ये बताना चाह रही थी कि यहाँ पर एक त्यौहार मनाया जाता है, कौन सा उत्सव? वाचुम्बा। वाचुम्बा या बाचुम्बा, दोनों से बोलते हैं, वाचुम्बा या बाचुम्बा, और कहीं कहीं तो माचुम्बा भी कहते हैं, लेकिन वाचुम्बा सही नाम है। वाचुम्बा एक महोत्सव है जो असम के अंदर मनाया जाता है, तो ये भी आपको याद रखना है। और ओडिशा को स्पोर्ट्स कैपिटल ऑफ इंडिया भी, यानी इंडिया की स्पोर्ट्स कैपिटल कहा जाता है। मुंबई को कमर्शियल और दिल्ली तो है ही कैपिटल, ये तो आप जानती हैं, दिल्ली एनसीआर। क्वेश्चन है, हाल ही में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पीसीबी, क्या है, पीसीबी के नए सीईओ अभी कौन नियुक्त हुए हैं? पाकिस्तान ने अपने क्रिकेट बोर्ड यानी पीसीबी का नया सीईओ किसको अपॉइंट किया है? तो फैज़ल हसनैन। ये पहले जो है आईसीसी के सीएफओ थे और अभी ये पाकिस्तान में क्या बने पाकिस्तान में? तो पीसीबी यानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के बने हैं सीईओ। पाकिस्तान की बात है, इस्लामाबाद यहाँ की कैपिटल है इस पाकिस्तान की, और हमारे देश भारत और पाकिस्तान के बीच में क्या है? रेड क्लिफ डिवाइडिंग है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं क्रिकेटर इमरान खान और पाकिस्तान के राष्ट्रपति कौन है? तो क्या नाम है? अब्दुल्ला नहीं, आरिफ अलवी। क्या नाम है? आरिफ अलवी। ठीक है, तो ये तमाम बातें याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिए। ओह, एक क्वेश्चन लेते हैं, ध्यान से सुनिए, बहुत ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशियाई रोइंग चैंपियनशिप में अपने इंडिया ने कितने मेडल जीते हैं या कितने मेडल विन किए हैं या प्राप्त किए हैं या गेन किए हैं, जो भी है। तो इंडिया ने एशियन रोइंग चैंपियनशिप, क्या होती है रोइंग चैंपियनशिप? तो एशियन रोइंग चैंपियनशिप में अभी अपने इंडिया ने जीते हैं सिक्स मेडल, छः पदक, जिसमें चार सिल्वर हैं और दो गोल्ड, या फिर गोल्ड बड़ा होता है तो गोल्ड कहेंगे, दो गोल्ड हैं, चार सिल्वर, यानी दो सोने के मेडल पदक हैं, स्वर्ण पदक और चार रजत पदक, यानी सिल्वर मेडल, चांदी के मेडल हैं। ये थाईलैंड में हुई है एशियाई रोइंग चैंपियनशिप या एशियन रोइंग चैंपियनशिप, जिसमें अपने भारत ने ये छः मेडल, दो gold, two gold and four silver medal जीते हैं। थाईलैंड में ये तो प्रयुत चांग उच्चा ये इसके प्रेसिडेंट है, थाई बहत करेंसी है। और थाईलैंड की कैपिटल क्या है? कैपिटल है बैंकॉक। क्या है? बैंकॉक, तो याद रखना है। क्वेश्चन है, हाल ही में माँ उमिया धाम परियोजना यानी प्रोजेक्ट की आधारशिला कहाँ और किसने रखी? तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी माँ उमिया धाम परियोजना की आधारशिला रखी है और ये रखी है गुजरात में। कहाँ? गुजरात में। माँ उमिया धाम ये एक देवी हैं, उनका ये मंदिर बनेगा बहुत बड़ा, और चौहत्तर एकड़ कुछ ऐसे, मतलब चौहत्तर सौ या चौहत्तर, मतलब चौहत्तर एकड़ जगह में या उससे भी ज़्यादा एरिया में बनेगा माँ उमिया धाम मंदिर। और ये क्या है परियोजना? माँ उमिया धाम विकास परियोजना, जिसकी आधारशिला प्रधानमंत्री श्री मोदी जी ने गुजरात में रखी है। किसने? माँ उमिया धाम विकास परियोजना की आधारशिला हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने गुजरात में रखी है। गुजरात की बात करें, गिरनार रोपवे का उद्घाटन यहीं किया गया है गुजरात में। और जी सुजलम सुफलम जल संचय अभियान यही चलता है। उमवारे आंगनवाड़ी अनूठी पहल, ये लॉकडाउन में कोविड में बच्चों तक पहुंचने के लिए बनाई गई थी ताकि उनकी शिक्षा को कंटिन्यू किया जा सके। भारत में की भारत की पहली लिथियम की फैक्ट्री गुजरात में, भारत का पहला रेशम प्रसंस्करण केंद्र सुरेंद्रनगर गुजरात में है। और world largest zinc world largest zinc smelter project कहाँ लगाया? गुजरात में। भारत के का पहला सीएनजी टर्मिनल भावनगर गुजरात में लगाया गया है। तो ये तमाम बातें द्वारका में है, द्वारका गुजरात में शिवराजपुर बीच, इसको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया यूएसए यूनेस्को ने। नल सरोवर, खजारिया, कंकड़ी और धोल ये लेक है यहाँ की। सरदार सरोवर डैम नर्मदा नर्मदा रिवर पर है। गांधी नगर यहाँ की कैपिटल है। आचार्य देवव्रत यहाँ के गवर्नर। और कल आपको बताया था कौन से नंबर के चौंतीसवें हुनर हाट का उद्घाटन उद्घाटन कहाँ किया है? ये गुजरात में किया है। किसने किया है? गवर्नर ने बताया था कि अलग अलग उत्पाद और जो भी व्यंजन है उन सबको और अलग अलग राज्यों के लोगों को आमंत्रित किया गया है इसमें, है ना, बताया था। और वनसुधा नेशनल पार्क और marine national park, Gir national park और कौन सा रह गया जी? हाँ, मरीन, वनसुधा, गिर, एशियाटिक लॉइन के लिए। और बहरहाल फ़िलहाल इतना ही याद रखिए, नेशनल पार्क है यहाँ पर, ठीक है। और हाँ, एक black buck black buck national park, ये चार नेशनल पार्क याद रखिए, ये चार बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बात याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभी दिल्ली योगशाला प्रोग्राम या दिल्ली योगशाला कार्यक्रम अभी किसने शुरू किया है? तो दिल्ली के मुख्यमंत्री, दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल ने अभी शुरू किया है योगशाला कार्यक्रम। अब ये है क्या दिल्ली की योगशाला प्रोग्राम या दिल्ली योगशाला कार्यक्रम? ये इसमें ये है कि जो ट्रेंड योगा टीचर्स होंगे उनको इसके लिए अपॉइंट किया जाएगा इस दिल्ली की योगशाला प्रोग्राम के लिए। और एक टोल फ्री नंबर जारी किया जाएगा, टोल टोल फ्री नंबर। वो टोल फ्री नंबर क्या करेगा, उस टोल फ्री नंबर पर लोग कॉल करेंगे और ताकि वो रेगुलर यानी नियमित रूप से योगा की ट्रेनिंग ले सकें। टोल फ्री नंबर पर कॉल करके, किससे? ट्रेंड योगा टीचर्स से, और उनकी हेल्थ भी रहेगी, नियमित रूप से ट्रेनिंग मिलेंगे, ट्रेंड योगा टीचर्स भी मिलेंगे, तो वो ट्रेनिंग ले सके। इसलिए ये दिल्ली की योगशाला कार्यक्रम जो है शुरू किया है, जिसके लिए प्रशिक्ष यानी प्रशिक्षित योगा शिक्षकों को नियुक्त किया जाएगा। यही है बेहतरीन प्रोग्राम लॉन्च हुआ है दिल्ली में। कौन सा? दिल्ली की योगशाला प्रोग्राम। रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ पहल यही शुरू हुई थी, है ना। एक मिनट, रेड लाइट, हाँ, रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ पहल यहीं शुरू हुई थी। दिल्ली में ई लर्निंग प्लेटफॉर्म लेड यहीं शुरू किया गया था। जैव भीम मुख्यमंत्री, जैव भीम मुख्यमंत्री विकास प्रतिभा योजना कोचिंग के लिए यहीं शुरू की गई थी स्टूडेंट्स के लिए। पहला भारत का स्मोक टावर यहीं दिल्ली में लगाया गया था। श्रमिक मित्र योजना दिल्ली में बना था पहला स्मोक टावर। श्रमिक मित्र योजना ये भी यहीं शुरू हुई दिल्ली में। और कल भी मैंने आपको कुछ बताया है, है ना, दिल्ली पुलिस के लिए शुरू किया गया है, राकेश अस्थाना जी ने शुरू किया है। अरविंद केजरीवाल चीफ मिनिस्टर हैं, लेफ्टिनेंट या लेफ्टिनेंट लेफ्टिनेंट या लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? अनिल बैजल। क्वेश्चन है, हाल ही में वाटर शेड How we destroyed India's water how can we save it नामक बुक लिखी है, ये लॉन्च की है। कौन सी पुस्तक लिखी है, किसने ये बुक लिखी है, अब नाम सुनिए। हाल ही में किसने ये watershed how we destroyed India's water and how can we save it नामक बुक लिखी है। तो how we destroyed India's water how can we save it ये बुक लिखी है मृदुला रमेश ने। किसने लिखी है? मृदुला रमेश। तो दोस्तों ये बहुत अच्छा सेशन था, हर रोज़ का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सुनिए गौर से दोस्त, गौर से सुनिए, ध्यान से सुनिए। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching, कल मिलते हैं। Thanks for watching.